नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल Mamta boutique में। आज हम सीखेंगे trouser pant ki cutting करना, किस तरह से हमें cutting करनी है, कितना हमें मेज़रमेंट लेना है, तो पूरा हम इस video में देखेंगे। इसके लिए हमें शेप पट्टी की ज़रूरत पड़ेगी और हमारे मेज़रमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें हमें लंबाई चाहिए और हमें क्रॉच एरिया चाहिए, कितना चाहिए, किस तरह से रखना है, ये हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम इसको कपड़े को इस तरह से लंबाई में डबल फोल्ड करके रख लेंगे, किनारी अपनी साइड रखनी है। और यहाँ पर देख सकते हैं दो इंची ऊपर निकालते हुए मैंने यहाँ पर निशान लगाया। लंबाई मेरी छत्तीस इंची है, छत्तीस का निशान लगा के दो इंची यहाँ पर एक्स्ट्रा मैंने ले लिया फोल्ड के लिए नीचे। तो इस तरह से अड़तीस इंची को हम इस तरह से ले लेंगे और अब कपड़े को हम इस तरह से रख लेंगे जिससे कि हमारा कपड़ा ज़्यादा वेस्ट ना हो। तो ये देखिए इस तरह से मैंने निशान लगा लिया। अब हम अपनी लंबाई का निशान लगाते हैं। यहाँ ऊपर दो इंची हम बेल्ट के लिए छोड़ देंगे और इस लाइन को हम इस तरह से सीधा कर देंगे। अब सीधा करने के बाद में हम दो इंची छोड़ते हुए यहाँ पर छत्तीस इंची का निशान लगाएंगे, प्लस दो इंची यहाँ पर हम नीचे जो हमारा मोहड़ी के लिए चाहिए एक्स्ट्रा वो हम यहाँ पर लगा लेंगे निशान। तो देखिए सबसे पहले हम छत्तीस का निशान लगाएंगे और उसके बाद ये अड़तीस का निशान लगा के इन निशानों को हम कर लेंगे सीधा। ये देखिए इस तरह से हमने इसको सीधा कर लिया, ये हमारा हो गया। अब सीधा इसी तरह से हम निशान यहाँ पर लगाएंगे। तो ये जो किनारी है हम इसको पहले सबसे पहले कट कर लेंगे, क्योंकि जब ये हमारी silai में आती है तो यहाँ पर हमारी किनारी मुड़ती है, यानी कि पैंट की किनारी खिंचती है, इसलिए हम इसको कट कर लेंगे। और अब हम अपनी मार्किंग करते हैं। तो यहाँ देखिए कमर जो हमारी है वो सत्ताईस है, सत्ताईस का आधा तेरह होगा और तेरह का आधा यहाँ पर आएगा हमारा सात। टक्स के लिए ले लेंगे यहाँ पर हम, और दो इंची यहाँ पर एक्स्ट्रा हमारा आ जाएगा क्रोच एरिया का। तो इस तरह से नौ इंची पे निशान लगाएंगे हम यहाँ पर, और दो इंची यहाँ पर एक्स्ट्रा हम और लगाएंगे। दो इंची हमारा बेल्ट का आ जाएगा, टोटल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मैंने ग्यारह इंची पे निशान लगाया इस तरह से, और इन दोनों लाइनों के बीच में इस तरह से हम हल्का सा कर्व दे देंगे लाइन को मिलाते हुए, जहाँ पर हमारा ग्यारह इंच आया है। और ये जो हमारा यहाँ पर मार्किंग आई है इसको हम यहाँ पर नाप लेंगे कितना है, इसका कर लेंगे हम आधा। तो यहाँ पर हमारा आया साढ़े पाँच, और इसी तरह से हम साढ़े पाँच को रखते हुए यहाँ पर हम सेंटर मार्किंग कर लेंगे ऊपर से लेके नीचे तक। तो ये देखिए इस तरह से हम यहाँ पर थाई का निशान लगाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर निशान रख लेते हैं। देखिए ऊपर से दो इंची छोड़ते हुए मैंने यहाँ पर सत्रह इंची पे मार्किंग किया है, बीस इंची पे हम अपने घुटने का निशान लगाएंगे और इन निशानों को हम कर लेंगे हम सीधा। तो ये देखिए निशान हमारे आ गए हैं इस तरह से, इन निशान को हम कर लेंगे सीधा। दोनों निशान को हमने सीधा कर लिया और यहाँ से हम सेंटर मार्किंग कर लेते हैं। देखिए जो भी हमारा यहाँ पर ग्यारह इंची का निशान लगाया था, अब हम यहाँ पर इसकी सेंटर से मार्क कर लेंगे ऊपर से नीचे तक।
ये देखिए इसी तरह से फोल्ड करके रख लिया है। आप चाहे तो सिंगल भी यहाँ पर साढ़े पाँच करके रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर ग्यारह का आधा इसको फोल्ड कर लिया है इंची टेप को और इस तरह से यहाँ पर मार्किंग कर ली है। तो ये देखिए इस तरह से हमारी यह मार्किंग हो गई। अब इस लाइन को हम कर लेंगे एकदम सीधा ऊपर से लेके नीचे तक। देखिए इस तरह से मिला लिया और लाइन को मिलाने के बाद में अब हम इसकी मार्किंग करते हैं। तो मार्किंग करने के लिए सबसे पहले हम सेंटर लाइन से जितना भी हमने मोहरी लेनी है उतनी मोहरी को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे इंची टेप को और एक बार फिर से हम उसको फोल्ड करेंगे, यानी कि चार भाग हमें लेना है और सेंटर लाइन में इस तरह से रखते हुए आधा हमें इस साइड लगाना है और आधा हमें इस साइड लगाना है, यानी कि सेंटर लाइन से हमें नाप इतनी लेनी है कि हमारा साढ़े पाँच यहाँ तैयार आ जाए। तो मैंने जितना भी मेरा तैयार है उसका मैंने सेंटर लाइन से आधा उधर और आधा इधर कर दिया है। सेम इसी तरह से हमें घुटने का करना है और इसी तरह से हमें थाई का लेना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसको हम नाप लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर मुझे लेना है यहाँ थाई का। तो थाई मेरे यहाँ पर तैयार जो आएगी वो बीस है, तो बीस का आधा मैंने पाँच इधर ले लिया और पाँच इधर ले लिया। सेम इसी तरह से हमें घुटना लेना है। घुटना मेरा तैयार यहाँ पर आएगा सोलह, सोलह का आधा मैंने यहाँ कर लिया आठ और आठ को एक बार फिर से यहाँ फोल्ड कर लिया और जितना भी आएगा उसको हम बीच सेंटर पे रखते हुए आधा इधर और आधा इधर लगाएंगे। तो मैंने देखिए चार इधर लगा दिया, चार इधर लगा दिया। सेम इसी तरह से पाँच इधर और पाँच यहाँ पर मैंने थाई का निशान लगाया। इस तरह से हमारी यहाँ पर शेप आ गई है और ऊपर से भी आप देख सकते हैं सेंटर लाइन हमारी इस तरह से आ गई है। अब ये जो हमने तीन निशान लगाए हैं इसको हम सेप पट्टी से ऊपर से मिलाते हुए यहाँ नीचे तक शेप दे देंगे। सेप पट्टी को हम इस तरह से सेट करेंगे कि हमारे तीनों निशान आपस में मिलके आएँ। अगर नहीं भी आते हैं तो पहले आप ऊपर वाले निशान लगा लीजिए, उसके बाद आप नीचे वाले निशान को मिला के लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने नीचे से इस तरह से मिलाते हुए निशान लगा दिया है, आप देख सकते हैं इस तरह से मिल गया। और सेम इसी तरह से इस साइड में हमें सेंटर पट्टी को इस तरह से घुमा के यहाँ रख लेना है और ऊपर वाले निशान से नीचे वाले निशान को मिलाते हुए हम इस तरह से रख लेंगे और इस तरह से हमारी यहाँ मार्किंग कंप्लीट हो जाती है। ये देखिए पहले हम यहाँ निशान लगाएंगे, उसके बाद हम इस तरह से नीचे से मिलाते हुए सेप पट्टी को रखते हुए निशान को हम ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर ट्राउज़र के निशान कंप्लीट हो जाते हैं। अब ये शेप पट्टी को हम उठाएंगे, इस तरह से ऊपर की तरफ यहाँ रखेंगे और ऊपर की साइड में हल्का सा गोलाई यहाँ पर देते हुए इस तरह से शेप लगा देंगे। तो यहाँ हमारे फ्रंट पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो जाती है और इन्हीं मार्किंग पे हम अपनी cutting कर लेते हैं। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना नहीं भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो इसी तरह से हम फ्रंट पार्ट की cutting कर लेंगे और बैक पार्ट की cutting करने के लिए हमें कपड़े को इसी तरह से रखना है। जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको हमें चौड़े वाले साइड पे रखना है, यानी कि जहाँ से हमने पायचा निकाला है इसके ऊपर हमें अपने ऊपर वाला हिप वाला साइड रख लेना है और जिधर से हमारा हिप साइड आया है यहाँ पर हमें पाइचे वाला साइड इस तरह से रख लेना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने नीचे का निशान नहीं लगाया था, इसको हम यहाँ पर जो हमने दो इंची एक्स्ट्रा लिया था इसको हम यहाँ पर थोड़ा सा गोलाई में इस तरह से तिरछा करके लेंगे, जिससे कि जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो यहाँ हमारा कपड़ा कम नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से निशान हमें लगा लेने हैं, ये हमारे फोल्डिंग के लिए है। दोनों निशानों को हमें इस तरह से थोड़ा सा बढ़ा के तिरछे में कट कर लेना है। तो ये देखिए हमारी फ्रंट पार्ट की cutting यहाँ कंप्लीट हो चुकी है। अब हम अपने बैक पार्ट की cutting करते हैं। तो बैक पार्ट के लिए देखिए कपड़े को हम इस तरह से बिछा लेंगे। आप देख सकते हैं ये ऊपर वाला साइड है और ये नीचे वाला साइड है। अब हमें कपड़े को इस तरह से रखना है जिससे कि हमारा दो इंची कपड़ा ऊपर एक्स्ट्रा रहे, क्योंकि हमें आसन के लिए चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने नीचे से कपड़ा बिल्कुल मिला के रखा हुआ है इस तरह से, और इधर की साइड में हमें दो इंची एक्स्ट्रा रखते हुए यहाँ पर निशान लगा लेने हैं। दो दो इंची का निशान हम एक्स्ट्रा लगाएंगे इस साइड से, वहाँ से लेके ऊपर तक क्रॉच एरिया तक हमें इस तरह से दो इंची के निशान को लगाते हुए यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये देखिए क्रॉच एरिया में भी लेना है और यहाँ बैक साइड में भी हमें यहाँ पर दो इंची के निशान एक्स्ट्रा लगा लेने हैं। और उसके बाद में देखिए यहाँ से हम दो इंची का निशान ऊपर लगाएंगे, यानी कि बैक पार्ट हम दो इंची एक्स्ट्रा लेंगे। और इस तरह से इस निशान को इस साइड में हम मिला देंगे जहाँ से हमारे कमर वाला साइड का हिस्सा आता है, पॉकेट वाला। इस तरह से मिलाते हुए इस लाइन को इस तरह से सीधा करेंगे और यहाँ पर हम कर्व लगा के इस तरह से शेप डाल देंगे और नीचे वाली साइड से हम इस तरह से शेप पट्टी की सहायता से इसको निशानों को मिला देंगे। ये थोड़ा सा अंदर की साइड में है, इसको हम एक बार और ड्रॉ कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ हमारे निशान कंप्लीट हो गए, ये बैक पार्ट के हैं। और इधर वाली साइड में हमें सेम बिल्कुल बराबर जितने भी हमारा यहाँ पर है, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा हमें नहीं लेना है, एज इट इज़ निशान लगा के हम इस पर अपनी cutting कर लेंगे।
तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ हमारी cutting कंप्लीट हो चुकी है और अब हमें बेल्ट निकालनी है और अपनी पॉकेट निकालनी है। तो ये हमारा इतना कपड़ा बचा हुआ है, यहाँ से हम लंबाई में देखेंगे हमें बेल्ट चाहिए होगी। तो देखिए इस तरह से हमारी जो भी कमर होगी उसका आधा हम रखते हुए यहाँ पर बेल्ट निकाल लेंगे। सत्ताईस इंची कमर है हमारे यहाँ पर, तो उसमें एक इंची हम प्लस करते हुए यहाँ पर अपनी बेल्ट का निशान लगा लेंगे और उसको चार इंची चौड़ाई में हम इस तरह से ले लेंगे और बेल्ट की cutting यहाँ पर हम कर लेंगे। तो video पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसकी stitching की video मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगी। पॉकेट किस तरह से लगाते हैं, बेल्ट किस तरह से लगाएंगे, ये भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। तो बने रहिएगा मेरे साथ दोस्तों।
तो ये देखिए इस तरह से हमने निशान लगा लिए अपने बेल्ट के और इसको हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी ये बेल्ट डबल फोल्ड में आ गई। इसमें हम पेस्टिंग लगाएंगे फ्रंट में और अब हम निकालेंगे अपनी पॉकेट। तो देखिए इस तरह से हमने लंबाई में डबल फोल्ड करके कपड़ा रखा हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर हम निशान लगा लेंगे। देखिए कपड़े को पहले सीधा कर लेंगे हम और ये जो हमारा तिरछा कपड़ा है इसको हम सीधा कर लेंगे, यानी कि स्क्वायर में हम कपड़ा निकाल लेंगे। और यहाँ से अब हम अपनी जेम की मार्किंग करेंगे। तो ये यहाँ पे देखिए आप इस तरह से हम दस पे निशान लगाएंगे और यहाँ पर इस तरह से सीधा करके एक बॉक्स बना लेंगे और इस तरह से हम कपड़ा निकाल के रख लेंगे। ये हमारी पॉकेट हो जाएगी। तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जेम की cutting यहाँ हो गई है, पॉकेट हमने कट कर ली है। तो इस तरह से हमारे trouser pant ki cutting कंप्लीट हो चुकी है। तो video देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।